तो दोस्तो आज के इस वीडियो में हम आप सभी को शमारू मंग पर आने वाले सीरियल किस्मत की लकीरों से किकास्च के परड़े की सेलरी के बारे में बताने वाले हैं जो कि शायद ही आप सभी जानते होंगे और जानकर चौक जाएंगे तो अगर आप सब भी जाना चाहते हैं तो हमारी वीडियो के साथ अंतक बने रहेगा तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और सबसे पहले बात कर लेते हैं नमबर एक नादिया हिमानी जो के सीरियल रितू का किरदार निवा रही है और इनकी परडे सेलरी की की जाए तो यह को करने का बाइस हजार रुपे लिती हैं नामर तीन युवा शुरली जो कि सीरियल में नैना का किरधार निबा रहे हैं और इनके परड़े की बाद की जाए तो ये एक एपेसोड करने का 25,000 रुपे लेते हैं नमबर चौर डॉली कौशिक जो के सीरियल में आरती का किरदान निबा रही है और इनकी परड़े की सेलरी की बात की जाए तो ये एक एपेसोड करने का 20,000 रुपे लेते हैं अफ्तार वैशनानी जो के सीरियल में बबलू का किरदान निबा रही है और इनकी परड़े सेलरी की बात की जाए तो ये एक एपेसोड करने का 15,000 रुपे लेते हैं नमबर सिक्स सुमिच सिंग जो के सीरियल में कीरती का किरदान निबा रही है और इनके पर डे सेलरी की बात की जाये तो ये एक एपिसोड करने का 35,000 रुपे लेती हैं नमबर साथ अभिशेक पठानिया जो के सीरियल में अभै का किरदान निबा रहे हैं और इनकी पर दे की सेलरी की बात की जाये तो ये एक एपिसोड करने का 35,000 रुपे लेते हैं नमबर आठ वरुन विजय शर्मा जो के सीरियल में वरुन का किरदान निबा रहे हैं और इनकी पर डे सेलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का 40,000 रुपे लेते हैं नमबर दश शीतल जैस्वाल जो कि इस सीरियल में सूनिया का किरदार निभा रही है और इनकी परड़े की सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का पच्चिस हजार रुपे लेती हैं. नमबर ग्यारा फारुक सयद जो कि इस सीरियल में सूनिया के पापा का किरदार निभा रही है और इनकी परड़े की सैलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का बाइस हजार रुपे लेती हैं. न्मर बारा खुशी राजपूत जो के इस सीरियल में श्रदधा की मा का किरदार निभा रही है और इनके परडे की सैलरी की बात की जाये तो ये एक एपिसोड करने का 20,000 रूपे लेती हैं अरुनपाल जो के सीरियल में वरुन के पापा का करदार निभा रही है और उनके परड़े की सेलरी की बात की जाए तो ये एक एपिसोड करने का 25,000 रुपे लेती है तो अब आप सभी का क्या कहना है और आपको ये सीरियल कैसा लगता है हमें कॉमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें